दोस्तों, Index Funds और exchange traded funds, जिन्हें हम ETF कहते हैं शॉर्ट में, ये लो कॉस्ट फंड्स होते हैं कंपेयर्ड टू Mutual Funds, यानी कि इनके अंदर एक्सपेंस रेशियो कम होती है। ये तो अब हम सभी लोग जानते हैं, लेकिन क्या Mutual Funds फिर हमें खरीदने ही नहीं चाहिए? ये एक बहुत बड़ा सवाल आता है। फिर ETF और Index Funds के अंदर कौन सा बेटर प्रोडक्ट है, ये भी एक सवाल दिमाग में आता है। और क्या ऐसा हो सकता है कि इन तीनों ही प्रोडक्ट्स के अलग-अलग यूज केसेस हों? जानने वाले हैं हम इस वीडियो के अंदर डिटेल्ड कंपैरिजन करेंगे। साथ में हम Mutual Funds, Index Funds और ETFs का Past और Future Trends भी समझने की कोशिश करेंगे इंडिया के अंदर। इसको हम यूएस से भी कंपेयर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो के अंदर काफी मेरे ख्याल से आपको नई इंफॉर्मेशन सुनने को मिलेगी। इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो, बने रहिए। लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट या इन्वेस्टमेंट्स के बारे में और अच्छे से सीखना चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हैं और भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड काफी सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो, दोस्तों, पहले तो हम ये समझते हैं कि Active Mutual Fund क्या होते हैं। Mutual Fund तो हम सभी लोग जानते हैं कि स्टॉक्स के अंदर अगर किसी को डायरेक्टली इन्वेस्ट नहीं करना है तो वो Mutual Funds के थ्रू कर सकता है, जहां पे हमारे को डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है, रिस्क हमारा थोड़ा कम हो जाता है, एक फंड मैनेजर की हमें एक्सपर्टीज मिल जाती है। लेकिन यहां पे भी Mutual Funds भी दो तरीके के हो जाते हैं, एक होते हैं Active Mutual Fund, एक होते हैं Passive Mutual Fund. Active Mutual Funds के अंदर फंड मैनेजर रेगुलरली ट्रैक करता रहता है कंपनीज को, देखता रहता है कि कौन सी कंपनी आज के टाइम में ठीक है, कभी खरीदता रहता है, कभी स्टॉक्स को बेचता रहता है। सो एक Active Mutual Fund का मेन एम होता है कि जो भी वो बेंचमार्क या इंडेक्स को कंपेयर कर रहा है उसको वो बीट कर सके। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई निफ्टी 50 को कंपेयर कर रहा है तो निफ्टी 50 के अंदर जो रिटर्न्स आए, मान लीजिए निफ्टी 50 ऑन एन एवरेज 15% बढ़ गया किसी एक साल में, सो Mutual Fund का टारगेट है कि उसे 15% से ज्यादा रिटर्न देने हैं। लेकिन इसके अलावा दूसरे टाइप के फंड्स भी होते हैं जिन्हें हम कहते हैं passive funds, जहां पे वो खाली इंडेक्स को फॉलो करते हैं, यानी कि उनका टारगेट ये बिल्कुल नहीं है कि वो इंडेक्स को बीट करें, बल्कि उनका टारगेट ये है कि वो खाली इंडेक्स को फॉलो करें, यानी कि वो आपको अल्फा रिटर्न्स नहीं देंगे। और ये इंडेक्स कौन-कौन से हो सकते हैं? इंडेक्स ये जैसे निफ्टी 50 एक इंडेक्स होता है, सेंसेक्स एक इंडेक्स होता है। सो इसी टाइप के अगर इंडेक्स को रेप्लिकेट करता है कोई फंड तो उसे हम Index Fund बोलते हैं। यानी कि जो जो स्टॉक्स फॉर एग्जांपल निफ्टी 50 के अंदर हैं, जितनी जितनी वेटेजेस के अंदर हैं, उतने उतने Index Funds के अंदर भी वो स्टॉक्स खरीदेंगे। सिमिलरली ETF के अंदर भी इसी तरीके से उनकी स्टॉक बाइंग स्ट्रेटेजी रहती है। तो Index Fund और ETF के अंदर यहां तो एकदम सिमिलैरिटीज हैं। और ये जो इंडाइसेस हैं ये खाली निफ्टी 50 या सेंसेक्स के अलावा दूसरे टाइप के इंडाइसेस भी हो सकते हैं। बैंक निफ्टी हो सकता है, कोई IT के इंडेक्स में इन्वेस्ट कर रहा है, कोई एफएमसीजी के इंडेक्स में इन्वेस्ट कर रहा है, कोई निफ्टी नेक्स्ट 50 के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है। तो इस तरीके से अलग-अलग इंडेक्स को कोई भी एक फंड ट्रैक कर सकता है। लेकिन सवाल यहां पे एक उठता है कि ये जो passive funds हैं, यानी कि ETFs और Index Funds की हम बात कर रहे हैं, अगर ये बीट नहीं कर सकते इंडेक्स को तो इसके अंदर हम इन्वेस्ट क्यों करें?
देखिए, इसका आंसर बड़ा सिंपल है, हमें डेटा में झांकने की जरूरत है। ज्यादातर आप देखेंगे जितने भी स्पेशली जो बड़ी कंपनीज को फंड्स ट्रैक करते हैं वो ज्यादातर उनको बीट नहीं कर पाते हैं, डेटा ऐसा सजेस्ट करता है। सो इसीलिए बहुत लोग सोचते हैं कि अगर इंडेक्स को कोई फंड बीट ही नहीं कर पा रहा है तो हमें मैनेजमेंट फीस ज्यादा क्यों देनी है, क्योंकि म्यूचुअल फंड के अंदर one to two percent management fees लग जाती है। तो अगर वो उस फीस को जस्टिफाई ही नहीं कर पा रहे हैं तो उससे अच्छा है कि हम passive funds के अंदर इन्वेस्ट कर लें, जहां पे हमारा एक्सपेंस रेशो यानी कि जो फीस होती है ये बहुत ही कम होती है। उसकी भी मैं अभी आपसे जल्दी ही बात करता हूं, लेकिन उससे पहले हम index funds और ETFs के अंदर मेन डिफरेंस समझ लें। index fund क्या होता है? index fund एक तरीके का म्यूचुअल फंड ही है, यानी कि फंड ने इन्वेस्टर से पैसा कलेक्ट किया, वो पैसा फंड मैनेजर मैनेज कर रहा है, यानी कि डिफरेंट टाइप के स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, और वो स्टॉक्स कौन से हैं? वो किसी इंडेक्स को फॉलो कर रहे हैं, जैसे अभी हमने बात करी। लेकिन मेन डिफरेंस index fund का म्यूचुअल फंड के कंपैरिजन में एक्सपेंस रेशो का आ जाता है। यहां पे जो on an average expense ratio होती है वो 0.1% से लेके 0.3% तक होती है, यानी कि ऑलमोस्ट वन टेंथ कॉस्ट हो जाती है। तो ये काफी बड़ा डिफरेंस आ जाता है। अब अगर हम ETF की बात करें तो ये थोड़ा सा म्यूचुअल फंड से डिफरेंटली ऑपरेट करते हैं। ये एक म्यूचुअल फंड और स्टॉक्स के बीच का रास्ता आप समझ सकते हैं। जैसे कि म्यूचुअल फंड के अंदर हमने जैसे index funds के अंदर बात करी कि ये किसी इंडेक्स फंड को ट्रैक करते हैं, सिमिलरली ETF भी एक इंडेक्स को फॉलो जरूर करता है, यानी कि स्टॉक्स वो उसी तरीके से खरीदेगा जिस तरीके से इंडेक्स के अंदर खरीदे जा रहे हैं। यानी कि अगर वो निफ्टी 50 को फॉलो कर रहा है तो निफ्टी 50 के स्टॉक्स को उन्हीं वेटेजेस के अंदर खरीदेगा। लेकिन यहां पे जब भी कोई नया फंड आता है उसी टाइम पे न्यू फंड ऑफर के अंदर ही इन्वेस्ट करते हैं, उसी टाइम पे उस फंड के पास पैसा आता है, यानी कि वो फंड बार-बार इंक्रीज नहीं हो सकता है। जैसे कि एक म्यूचुअल फंड है या इंडेक्स फंड है, वो मान लीजिए 500 करोड़ से शुरू हुआ था, लेकिन वो बढ़ते बढ़ते उसकी जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो कल को 5000 करोड़ भी हो सकती है, 10000 करोड़ भी हो सकती है। लेकिन अगर ETF जब लॉन्च हुआ है तो उसके पास एक बार 500 करोड़ आ गए, जैसे कि एक आईपीओ के अंदर आते हैं किसी कंपनी के पास, सिमिलरली एक बार फंड के पास वो 500 करोड़ आ गए, दैट मींस कि उसका जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो क्लोज हो चुका है, वो 500 करोड़ ही रहने वाला है। सो ये जो ETF है इसकी एक वैल्यू हो गई, उसके शेयर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है सारे इन्वेस्टर्स के अंदर। उन शेयर्स की ट्रेडिंग होती है आपके डीमैट अकाउंट के थ्रू, आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं, जैसे स्टॉक्स की ट्रेडिंग होती है सिमिलरली ETF की भी ट्रेडिंग होती है। और ब्रॉडली ETF तीन तरीके के होते हैं, एक हो गए इक्विटी ETF यानी कि स्टॉक्स के अंदर उसमें पैसा डाला जा रहा है, दूसरे होते हैं डेट ETF यानी कि बॉन्ड्स में उसके अंदर पैसा डाला जा रहा है, तीसरे होते हैं गोल्ड ETF यानी कि गोल्ड के अंदर, फिजिकल गोल्ड के अंदर उसमें इन्वेस्ट किया जाता है। etfs देखा जाए तो Mutual Funds के बाद सेकंड नंबर पे मोस्ट पॉपुलर प्रोडक्ट हो जाते हैं। Index funds अभी इतने पॉपुलर नहीं है, उसका रीजन भी यह है क्योंकि ETFs की कॉस्ट और भी ज्यादा कम हो जाती है, इंडेक्स फंड से भी और ज्यादा कम हो जाती है। यहां पे तो 0.01% से ही एक्सपेंस रेशियो शुरू हो जाता है। इनफैक्ट हमने index funds और ETFs के ऊपर डिटेल्ड वीडियोस करे हुए हैं, वो आप देख सकते हैं। इस वीडियो में हम मेनली कंपैरिजन पे ध्यान देंगे। चलिए एक बार हम कंपैरिजन देखते हैं। सो, सबसे पहले अगर हम ट्रेडिंग और प्राइसिंग की बात करें तो अगर हम म्यूचुअल फंड और इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें हमें असाइन होती है एक यूनिट जिसे हम कहते हैं एनएवी यानी कि नेट एसेट वैल्यू। इसकी वैल्यू जैसे जैसे बढ़ती रहती है वही आपकी ग्रोथ है, उतने ही आपके रिटर्न्स आते हैं। लेकिन अगर हम ETF की बात करें तो जैसे हमने पहले बात करी, यहाँ पे फंड के पास तो एक बार पैसा आ गया, उसके बाद उसके शेयर्स डिस्ट्रीब्यूट हो गए शेयर होल्डर्स यानी कि इन्वेस्टर्स के पास। इनका प्राइस रियल टाइम होता है, यानी कि मार्केट में जो स्टॉक का प्राइस जैसे रियल टाइम होता है, सिमिलरली ETF भी मार्केट में ट्रेड होते हैं। तो यहाँ पे जो प्राइस डिस्कवरी है ये एकदम इंस्टेंट है, यहाँ पे आपको वेट नहीं करना है। जैसे म्यूचुअल फंड और इंडेक्स फंड के केस में एनएवी जो एंड ऑफ द डे पे होगी उतने पे आप इन्वेस्ट करेंगे। ETF में आप रियल टाइम जितना भी प्राइस है उस पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसका मतलब इसकी ट्रेडिंग भी इंट्राडे भी होती है। लोग इंट्राडे ट्रेडिंग जैसे स्टॉक्स में करते हैं, ETF के अंदर भी करते हैं। अब अगर हम इसके मैनेजमेंट की बात करें तो म्यूचुअल फंड के अंदर एक्टिव मैनेजमेंट होता है। यहाँ पे किसी इंडेक्स को क्योंकि फॉलो नहीं किया जा रहा है, फंड मैनेजर का जो भी स्टॉक खरीदने का मन करेगा वो खरीदेगा, जब उसका बेचने का मन करेगा वो बेचेगा। Index funds के अंदर passive investing हो रही है, यानी कि एक इंडेक्स को फॉलो किया जा रहा है, एंड ETF के अंदर भी passive investing हो रही है। एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो म्यूचुअल फंड के अंदर थोड़ी सी हाई होती है, जैसे हमने बात करी एक से दो परसेंट तक यहाँ पे चार्जेस लग जाते हैं। लेकिन सवाल वही उठता है कि अगर कोई फंड मैनेजर अपना एक डेढ़ परसेंट जस्टिफाई कर पा रहा है, मान लीजिए वो इंडेक्स को बीट कर पा रहा है, वो तीन परसेंट के एक्स्ट्रा रिटर्न्स दे रहा है इंडेक्स से, तो डेफिनेटली हम उसको पे कर सकते हैं अगर वो इंडेक्स को बीट कर रहा है तो। लेकिन सवाल यही उठता है कि उस म्यूचुअल फंड की परफॉर्मेंस हमें देखनी होगी पास्ट में आखिर कैसे रही है। इंडेक्स फंड के अंदर मीडियम एक्सपेंस रेशियो रहता है, जैसे हमने बात करी 0.1 से लेकर 0.3 परसेंट तक। ETFs के अंदर स्पेशली जब हम इक्विटी ETF की बात कर रहे हैं, यहाँ पे और भी ज्यादा कम हो जाता है, सबसे कम इसी के अंदर होता है। इक्विटी ETFs में 0.01 परसेंट से ही स्टार्ट हो जाता है एक्सपेंस रेशियो। सो ये इसका मेन हाईलाइट है, सबसे लो एक्सपेंस रेशियो है। और दूसरा इसका एक हाईलाइट हमने कर ही दिया है कि रियल टाइम यहाँ पे ट्रेडिंग होती है। डीमैट अकाउंट की जरूरत म्यूचुअल फंड के अंदर नहीं है, इंडेक्स फंड के अंदर भी नहीं है, ETF के अंदर लेकिन डीमैट अकाउंट की जरूरत है, जैसे कि स्टॉक्स खरीदने के लिए है, यहाँ पे भी आपको डीमैट अकाउंट की जरूरत है। और हाँ, यहाँ पे हमें एक बात का और ख्याल रखना है, डीमैट अकाउंट के अंदर जब हम ट्रेड कर रहे हैं तो ऑब्वियसली कुछ ब्रोकरेज या डीपी चार्जेस लग सकते हैं, लेकिन जब हम काफी पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये चार्जेस बहुत मिनिमल होते हैं। स्पेशली आप डिस्काउंट ब्रोकर्स के साथ अगर ऑपरेट कर रहे हैं, जैसे कि जीरोधा है, एंजल ब्रोकिंग है, अपस्टॉक्स है, अगर इनके पास आपका अकाउंट नहीं है तो आप खोल भी सकते हैं, लिंक्स मैंने नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं।
यहाँ पे आपके ब्रोकरेज चार्ज तो नहीं लगते हैं, जैसे कि डिलीवरी हम कोई भी स्टॉक की लेते हैं वहाँ पे ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगते हैं, लेकिन डीपी चार्ज जब भी हम किसी स्टॉक को जैसे सेल करते हैं या फिर ETF को सेल करते हैं उस टाइम पे हमारे डीपी चार्ज लग जाते हैं, लेकिन वो कोई बहुत ज्यादा नहीं होते हैं। अब अगर हम लिक्विडिटी की बात करें तो म्यूचुअल फंड में लिक्विडिटी काफी हाई है, क्योंकि इंडिया के अंदर Mutual Funds बहुत सारे हो गए हैं, लिक्विडिटी यहाँ पे काफी हाई है। आप एक फंड के पास पैसा डाल रहे हैं, जब भी आप कैश निकालना चाहें आप निकाल सकते हैं। म्यूचुअल फंड वो वाले कुछ स्टॉक्स बेच देगा और आपको पैसा दे देगा। Index funds की बात करें तो यहाँ पे भी ये क्योंकि म्यूचुअल फंड की तरह ही ऑपरेट कर रहे हैं तो लिक्विडिटी यहाँ पे हाई है। ये दोनों इनके हाईलाइट्स हैं, ये काफी बड़ा प्लस पॉइंट है Index funds का और Mutual Funds का। ETFs के अंदर आज की डेट में लिक्विडिटी लो है, यानी कि बहुत लोग अभी ETFs के अंदर ट्रेड नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये धीरे-धीरे इंप्रूव हो चुकी है। पिछले 4-5 साल की अगर हम बात करें तो ETFs के अंदर अब काफी ट्रेडिंग होनी शुरू हो गई है और ETFs की मार्केट एक्चुअली काफी बड़ी है। अगर हम यूएस की बात करें तो उसकी मैं आपसे अभी जल्दी ही बात करूँगा, हम डेटा की भी बात करेंगे। अब अगर हम एफर्ट नीडेड की बात करें तो म्यूचुअल फंड के अंदर नेग्लिजिबल सा एफर्ट है, Index funds के अंदर भी नेग्लिजिबल सा एफर्ट है। ETFs के अंदर आपको थोड़ा सा एफर्ट डालना पड़ेगा क्योंकि हमें प्राइसिंग अच्छे से समझ में आनी चाहिए कि आखिर मैं उसको कितने प्राइस में खरीदूं। जैसे हम स्टॉक्स की बात करते हैं तो हालाँकि स्टॉक्स जितना मुश्किल नहीं है, फिर भी हमें ETF का थोड़ा सा प्राइसिंग का ज्ञान होना चाहिए। बेस्ट फॉर Mutual Funds की अगर हम बात करें, डेटा ऐसा कहता है कि लार्ज कैप कंपनीज के अंदर जहाँ पे भी Mutual Funds इन्वेस्ट कर रहे हैं वो इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे केसेस में Index funds और ETFs बेटर हो जाते हैं, क्योंकि अगर वो बीट ही नहीं कर पा रहे हैं लार्ज कैप स्टॉक्स के केस में, तो इससे अच्छा है कि हम अपनी कॉस्ट बचा लें, हम passive investing करें, हम ETF के अंदर इन्वेस्ट करें या फिर Index funds के अंदर इन्वेस्ट करें। लेकिन स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर एक फंड मैनेजर को एक काफी बड़ा एरिया मिल जाता है, काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं इन्वेस्ट करने के लिए। सो यहाँ पे ये लोग जनरली बीट कर पाते हैं इंडेक्स को, डेटा ऐसा सजेस्ट करता है। अब चलिए हम कुछ मार्केट का डेटा की बात करते हैं कि पास्ट और Future Trends कैसे रहे हैं। यूएसए और इंडिया का डेटा हम एक बार कंपेयर करते हैं। पहले अगर हम यूएसए की बात करें तो देखिए 1995 तक ETFs और Index funds बहुत ही कम पॉपुलर थे, यानी कि बहुत कम लोग इनके बारे में जानते थे। खाली 3% इनका एसेट अंडर मैनेजमेंट था टोटल एयूएम के मुकाबले, यानी कि टोटल म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के मुकाबले। 2005 में ये बढ़ के हो गया 14%, आज की डेट में है ये 41%, काफी बड़ा नंबर है, यानी कि लगभग आधे लोग passive investing कर रहे हैं, आधे लोग Active Mutual Funds के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं। इंडिया का मार्केट बस थोड़ा सा यूएसए के पीछे चल रहा है, लेकिन यहाँ पे भी ट्रेंड लगभग सेम ही देखने को मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे passive funds की बात करें तो 2016 में एसेट अंडर मैनेजमेंट था करीब 22,000 करोड़ का Index funds और ETFs को मिला के, यानी कि टोटल इंडस्ट्री का खाली 1.4%।
आज की डेट में अगर हम जून 2021 का लेटेस्ट डेटा देखें तो ये index funds का आप देखेंगे, index funds देखिए ज्यादा नहीं है। काफी लोग कहते हैं कि भाई index funds के अंदर हमें ज्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए, लेकिन वहां पे भी इतना कम नहीं है कॉस्ट, यानी कि एक्सपेंस रेशियो इतनी कम नहीं है जितनी ETF के अंदर हो जाती है। ETF के अंदर देखिए एसेट अंडर मैनेजमेंट है 3 लाख से ज्यादा करोड़ का, यानी कि index funds में बहुत ज्यादा इन्वेस्टिंग नहीं हो रही है। लेकिन अगर हम इसका टोटल डेटा मिला लें तो टोटल मिला के आज ये हो चुका है 9.65%, यानी कि 1.4% से लेके आज हम 9.65% पे पहुंच चुके हैं। और आने वाले 5 सालों में भी ऐसा इंडिकेट किया जा रहा है कि ये ट्रेंड बरकरार रहेगा और ये बढ़ के 33.33% हो जाएगा, यानी कि ETFs और index funds के अंदर इन्वेस्ट करना अब लोग ज्यादा पसंद कर रहे हैं, स्पेशली जब बात आती है जहां पे, यानी कि स्पेशली जो लार्ज कैप की हम बात कर रहे हैं, जहां पे इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहे हैं फंड्स। सो ये तो हमने पूरा एक कंपैरिजन देख लिया, Past and Future Trends की बात कर ली। अगर अब हम कंक्लूड करना चाहें तो कौन सा प्रोडक्ट किस केस में बेटर है? देखिए, मैं समझता हूं कि ETF एक काफी अच्छा प्रोडक्ट है, लेकिन आज की डेट में प्रॉब्लम एक ही है कि उसके अंदर लिक्विडिटी थोड़ी सी कम है। हालांकि उतनी कम नहीं है जितनी 5 साल पहले थी। आने वाले 5 साल में ये लिक्विडिटी मेरे हिसाब से बहुत अच्छी हो जाएगी। हाँ, लो लिक्विडिटी होने की वजह से प्राइसिंग शायद उतनी एफिशिएंट नहीं होती है, इसीलिए बिगिनर्स को मेरे ख्याल से index funds के अंदर इन्वेस्ट करना शुरू करना चाहिए अगर वो पैसिव फंड के अंदर किसी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो। ग्रेजुअली धीरे धीरे जैसे जैसे मार्केट की नॉलेज बढ़ती जाए, ETFs के बारे में, प्राइसिंग के बारे में और थोड़ी नॉलेज हो जाए, तो वो ETFs के अंदर मूव कर सकते हैं। लेकिन Mutual Funds का भी यूज केस है हमारे पास। जैसे हमने देखा कि स्मॉल कैप और मिड कैप की जब बात आती है तो Mutual Funds जस्टिफाई कर लेते हैं अपनी फीस को जनरली, तो हम वहां पे इन्वेस्ट डेफिनेटली कर सकते हैं। सो आई होप इस वीडियो के अंदर आपको कुछ ना कुछ नई इंफॉर्मेशन, नई नॉलेज मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। मेरे ख्याल से काफी लोग ETF, index funds और Mutual Funds का कंपैरिजन देखना चाहेंगे, क्योंकि शायद आज की डेट में बहुत लोगों के लिए रिक्वायरमेंट है। अगर आपके कुछ सजेशंस हैं, क्वेश्चंस हैं इस वीडियो से रिलेटेड या चैनल से रिलेटेड, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। कोई वीडियो टॉपिक भी आपको सजेस्ट करना है तो जरूर कीजिए। मैं आपके कमेंट्स 1 घंटे तक जरूर पढ़ता हूं जैसे ही वीडियो पब्लिश होता है, और रिप्लाई देने की भी कोशिश करता हूं। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।